Welcome to V classes guys. दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं General Knowledge के 40 एमसीक्यू क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम बेस्ड क्वेश्चंस रहेंगे। मैं आपको बता दूं कि सारे के सारे questions new pattern based questions हमने तैयार किया हुआ है जो आपके एग्जाम से रिलेटेड होगा। दोस्तों ये सारे के सारे क्वेश्चंस हमने विथ एक्सप्लेनेशंस के साथ हमने रखा हुआ है, मतलब कि एक क्वेश्चन से और भी अधिक क्वेश्चंस कवर करने की कोशिश करोगे आप, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों कि Jssc Excise की तैयारी करते हो तो ये सेशन तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है ही। बात करते हैं दोस्तों कि सीजीएल की भी तैयारी करते हो या जैसे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो तो ये सेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो हम लोग Class - 6 कर रहे हैं, इससे, इससे पहले हमने सारे क्लास को कवर की है, तो आपने देखा नहीं है दोस्तों तो देख लेना, ठीक है। तो आज से हमने बेहतरीन क्लास स्टार्ट करी है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये सारे के सारे क्वेश्चन जो होंगे ये सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम बेस्ड क्वेश्चंस हैं दोस्तों, ठीक है। तो आपके एग्जाम्स में आने के ज़्यादा चांसेस हैं, मतलब कि मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस रहने वाले हैं, ठीक है। और आज से हमने दोस्तों ऐसा सीरीज चलाने की कोशिश करी है कि आपके एग्जाम्स में सटीक जो है क्वेश्चंस यहाँ से देखने को जरूर मिलेंगे, ठीक है। सो आपको पता होगा कि ये जो है स्टडी हम लोग क्या करते हैं इस चैनल पे, तो आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो डेली हम लोग इस चीज़ का जो है डिस्कस करते हैं, तो आपको पता होगा। बात करते हैं दोस्तों कि जो भी मेरे चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब जरूर करेंगे, ठीक है। सब्सक्राइब करने के बाद क्या होगा कि जो भी लेटेस्ट वीडियोस अपलोड होगा वो सबसे पहले आप तक पहुँचेगी और फ़ायदा आपको मिलेगा। और शेयर भी करना है दोस्तों, जो भी आपके भाई बहन मित्र बंधु जो भी आपके जो है रिलेटिव्स का जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं उनको आप शेयर कर सकते हो, ठीक है। तो सेशन आप आज का दोस्तों सेशन बहुत ही ज़बरदस्त रहने वाला है। मैं आपको बता दूं कि जो है General Knowledge का जो क्वेश्चन है दोस्तों ये 40 क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में पूछने वाले हैं, ठीक है। तो 40 क्वेश्चन जो है दोस्तों, 40 क्वेश्चन में हम लोग को 40 टारगेट रखना है। तो इस व्यू से हमने आज से क्लासेस स्टार्ट करी है, तो आप भी मेरे साथ कंटिन्यू बनाए रखेंगे दोस्तों, ठीक है। और मैं बताना चाहता हूं कि जो भी मेरे ऑनलाइन क्लासेस हैं दोस्तों, ऑनलाइन क्लासेस, लाइव क्लासेस जो भी मैं देना चाहूँगा दोस्तों, उससे पहले मैं आपको दोस्तों एक इन्फॉर्मेशन दे दूंगा, ठीक है। तो आप जो है दोस्तों ऑनलाइन क्लासेस के लिए आप मेरे साथ जुड़ सकते हो, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों आज का जो है क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं विदाउट लेट, ठीक है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपसे ऐसे पूछ सकते हैं और ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम से रिलेटेड रहते हैं, तो लेवल जो है पैटर्न्स जो है आपके एग्जाम्स के लिए यही रहने वाला है, ठीक है। तो आपके एग्जाम्स में जरूर यहाँ से क्वेश्चंस बनेंगे दोस्तों, ठीक है। तो आप शुरू से अंत तक सेशन को जरूर देखना। बात करते हैं पहला क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, खाद्यान्नों का न्यूनतम समर्थन मूल्य किस वर्ष शुरू किया गया था, ठीक है। न्यूनतम समर्थन मूल्य की बात करें दोस्तों तो देखिए हम लोग इससे पहले हम लोग एक्सप्लेनेशंस करते हैं, व्याख्या से हम लोग कवर करते हैं दोस्तों, एक से और भी अधिक क्वेश्चंस बनाने की कोशिश करते हैं। तो हम लोग पहले व्याख्या कर लेते हैं, एक्सप्लेनेशन कर लेते हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड। देखिए बात करते हैं कि राष्ट्रीय विकास परिषद, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल दोस्तों ने पहली बार जो है उन्नीस सौ उनसठ में, पहली बार दोस्तों उन्नीस सौ उनसठ में जो है अनाजों का न्यूनतम समर्थित मूल्य निश्चित करने की आवश्यकता महसूस करी थी। तो हालांकि दोस्तों 1973 से लेकर 74, ठीक है, उन्नीस सौ तिहत्तर से लेकर चौहत्तर के मध्य तक सरकार ने दो प्रकार के प्रशासनिक कीमतों जैसे कि कीमतों की घोषणा करी थी। क्या क्या था? न्यूनतम समर्थित मूल्य और दूसरा था दूसरा था दोस्तों प्रोक्योरमेंट कीमतें, ठीक है। दूसरा जो था दोस्तों वो प्रोक्योरमेंट कीमतें थी, ठीक है। तो प्रोक्योरमेंट कीमतों में क्या होते हैं दोस्तों कि अनाज प्राप्त करने की कीमत, इसको बोलते हैं, ठीक है। तो इसकी घोषणा करी थी। तो देखिए वर्तमान प्रणाली को देखिए देखते हुए उन्नीस सौ पचहत्तर और छिहत्तर में प्रस्तुत किया गया। देखिए जब सार्वजनिक तौर पर धान, मोटे गेहूं अनाज और जने की न्यूनतम समर्थित मूल्य की घोषणा करी गई थी, ठीक है। तो इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी है। तो आंसर जो रहने वाला दोस्तों वो सी ऑप्शन रहने वाला है 1974, ठीक है। तो खाद्यान्नों का न्यूनतम समर्थन मूल्य जो दोस्तों उन्नीस सौ चौहत्तर में शुरू करी गई थी, ठीक है। बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की, ठीक है। तो मुंबई का वास्तुविद किन्हें माना जाता है? आपको बताना है मुंबई का वास्तुविद किन्हें माना जाता है दोस्तों। तो देखिए जनहितैषी, आपको पता होगा दोस्तों कि जनहितैषी एवं शिक्षाविद जगन्नाथ नाना शंकर सेठ को आधुनिक मुंबई का वास्तुकार माना जाता है, ठीक है। देखिए मुंबई के मुंबई के वायकुला में स्थित डॉक्टर भाऊ दाजी लैड म्यूजियम, जिसे पूर्व में क्यूटोरिया एवं अल्बर्ट म्यूजियम के नाम से जाना जाता था, का डिज़ाइन उनके संरक्षण में लंदन के प्रसिद्ध वास्तुकार द्वारा तैयार किया गया था। तो दोस्तों सेकंड का जो है वो फोर्थ ऑप्शन देखते हो, ठीक है, नाना शंकर सेठ हो जाएंगे, मुंबई का वास्तुविद माना जाता है, ठीक है। चलिए बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की दोस्तों। तो देखिए थर्ड क्वेश्चन जो है आपके सामने दोस्तों कि आभासी वृक्ष रहित विरल वनस्पति कहाँ पाई जाती है, आपको ये बताना है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों कि देखिए देखिए उत्तरी ध्रुव जो है, उत्तरी ध्रुव जो है वो नॉर्थ पोल जो है दोस्तों, ठीक है, नॉर्थ पोल की जलवायु का मुख्य लक्षण जो है यहाँ दोस्तों शीत ऋतु की समय काल लंबा तथा अंधकारमय होता है। अत्यधिक ठंड भी पड़ती है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि मैक्सिमम जो है दोस्तों यहाँ पे कोल्ड रहती है, ठीक है, ये आपको पता होगा, तथा तापमान निम्न रहता है, तो टेम्परेचर भी दोस्तों जो है वो डाउन रहती है, ठीक है। तो वर्षा कम होता है तथा मृदा की परतें पूरे वर्ष बर्फ से ढकी रहती है। तो इस विषय परिस्थिति के परिणाम स्वरूप वहाँ पेड़ पौधे तथा वनस्पतियाँ बहुत कम पाई जाती हैं। गर्मी के महीनों में यहाँ झाड़ियाँ, शैवाल, ठीक है, झाड़ियाँ, शैवाल और कई आ, आ, कई पाए जाते हैं, कई प्रकार के कुछ पाए जाते हैं दोस्तों। उत्तरी ध्रुव के जलवायु में पाई जाने वाली वनस्पतियों को टुंड्रा कहा जाता है। तो थर्ड ऑप्शन आप देख सकते हो, ठीक है दोस्तों, कि आभासी वृक्ष रहित विरल वनस्पति का कहाँ पाई जाती है, तो वो टुंड्रा प्रदेश में पाई जाती है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए बात करते हैं कि भूमि कारक को अन्य रूप में भी जाना जाता है, तो भूमि कारक को और किस रूप में जाना जाता है आपको ये बताना है, ठीक है। दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन देखते हो मृदीय कारक, ठीक है। तो भूमि कारक को दोस्तों अन्य रूप जो जाने जाते हैं, अन्य रूप में जो जाना जाता है वो मृदीय कारक के रूप में जाना जाता है, ठीक है। देखिए दोस्तों एडाफिक, आपको पता होगा कि एडाफिक मृदा से संबंधित एक तत्व है, ठीक है। ये जो है दोस्तों एडाफिक आपको याद रखना है, एडाफिक, तो एडाफिक सॉइल जो है दोस्तों इससे संबंधित एक तत्व है, एलिमेंट है। मृदा द्वारा एडिफिक विशेषताओं की पहचान की जा सकती है, ठीक है। और दोस्तों इससे और कुछ तो ऐसा है नहीं, तो बस इसे इतना ही। चलिए बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है। तो बात करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की। तो मुद्रास्फीति की अवधि में सबसे अधिक फायदा किसका होता है? ये दोस्तों इकोनॉमी का क्वेश्चन है। तो सारे के सारे क्वेश्चन इसमें जो है दोस्तों एड ऑन करी गई है, है ना। झारखंड सॉरी मतलब कि इंडियन इकोनॉमी जो है दोस्तों, इंडियन पॉलिटी है, इंडियन ज्योग्राफीज है, ठीक है, इंडियन हिस्ट्री है, सारे के सारे दोस्तों इसमें इंक्लूडेड है आपके Gk के पार्ट्स में, ठीक है। तो don't worry about दोस्तों, ये जो है न्यू पैटर्न बेस्ड हमने क्वेश्चंस को तैयार किया हुआ है। तो शुरू से अंत तक सेशन को जरूर देखना और जो नए हैं दोस्तों वो सब्सक्राइब जरूर करेंगे, ठीक है। तो देखिए मुद्रास्फीति की अवधि में सबसे अधिक फायदा जो होता है दोस्तों वो होता है उद्यमी का, उद्यमी को होता है, ठीक है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मुद्रास्फीति इन्फ्लेशन जिसको बोलते हैं, ठीक है, इन्फ्लेशन, तो ये जो है दोस्तों इसकी अवधि में, इसके पीरियड में दोस्तों सबसे अधिक फायदा जो है वो उद्यमी को होता है, कॉर्पोरेट कर्मचारी को नहीं होता है, सरकारी कर्मचारी का नहीं होता है, दोस्तों लेन देन का भी नहीं होता है। ये क्वेश्चन आपसे जो है आपके एग्जाम्स में आने वाले हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला दोस्तों। ये जो रिलेटेड है दोस्तों आपके पेंडेमिक सिचुएशंस में, अभी जो है पेंडेमिक सिचुएशंस आई थी कोरोना की वजह से, because of corona, तो दोस्तों इसमें जो है आ, नुकसान जो है दोस्तों उद्यमी को नहीं हुआ सबसे ज़्यादा, तो उससे रिलेटेड दोस्तों ये जो है क्वेश्चंस बनाए गए हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। देखिए मुद्रास्फीति आय के पुनः वितरण को प्रभावित करती है क्योंकि सभी व्यक्तियों की आय एक समान अनुपात में कम नहीं होती है। निश्चित आय समूह या मजदूरी करने वालों की तुलना में उद्यम मालिकों को अधिक आय प्राप्त होती है, ये आपको पता है, ठीक है। देखिए इसी प्रकार जमाखोरों, ठीक है, जमाखोरों, सट्टेबाजों, कालाबाजारी करने वालों तथा स्लम स्लमगरों जो होते हैं दोस्तों को अंधाधुंध लाभ प्राप्त होता है, ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए। चलिए इससे बस इतना ही बात करते हैं सो सिक्स क्वेश्चन की। तो निम्नलिखित में से कहाँ स्तूप नहीं है? तो स्तूप के बारे में बताना है कि इन इस, इस यहाँ जो इनमें से चार ऑप्शन में से जो है दोस्तों कहाँ पे स्तूप रहने वाला नहीं है, ठीक है। तो फर्स्ट में देखो रांची में जो है दोस्तों स्तूप नहीं रहने वाला, ठीक है। बाकी सांची में है, भरूच में है और धमेक में रहने वाला, ठीक है। देखिए सांची का महान स्तूप दोस्तों मौर्य सम्राट अशोक द्वारा बनवाया गया था, ठीक है। सांची का जो स्तूप है दोस्तों दोस्तों मौर्य सम्राट जो है दोस्तों अशोक के द्वारा वो निर्माण करी गई थी, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। देखिए सारनाथ में स्थित जो है दोस्तों धामेक स्तूप सबसे प्राचीन स्तूप माना जाता है। ये जो है दोस्तों धामेक की बात करें, है ना, धामेक की बात करें तो सारनाथ में स्थित है और ये जो है दोस्तों सबसे प्राचीन स्तूप माना जाता है, ठीक है। अब भरहुत का स्तूप जो है दोस्तों मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में नागोद नामक स्थान पर स्थित है, तो ये जबलपुर में ही स्थित है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और ठीक है। तो भरहुत के बारे में आपको याद रखना है कि जो दोस्तों मध्य प्रदेश में है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए, ठीक है, और जबलपुर जिले में स्थित है। तो ये दोस्तों रांची जो है दोस्तों यहाँ पे स्तूप नहीं है। चलिए बात करते हैं सेवेंथ क्वेश्चन की। तो सेवेंथ क्वेश्चन दोस्तों की निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू ने नहीं लिखी है? तो इनमें से जो रहने वाला दोस्तों वो रहने वाले माई एक्सपेरिमेंट्स विथ ट्रूथ, ठीक है। तो इसमें दोस्तों देखिए discovery of India and autobiography है ना, glimpses of world world history, तो ये सारे के सारे दोस्तों नेहरू नेहरू जी के द्वारा लिखी गई है, लेकिन माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ जो है दोस्तों ये उनके द्वारा नहीं लिखी गई है, ठीक है। ये दोस्तों आपको मैं बता दूं कि मोहनदास करमचंद गांधी जो के द्वारा लिखी गई है, तो गांधी जी के द्वारा ये जो है दोस्तों ये पुस्तक लिखी गई है। तो ये भी क्वेश्चंस जो है दोस्तों ये जो है इसके बारे में जो है रिटर्न बुक्स एंड ऑथर से जो है दोस्तों रिलेटेड क्वेश्चंस यहाँ से पूछ देते हैं, ठीक है, ठीक है। तो बस इतना ही बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि लोकतांत्रिक केंद्रीकरण किसकी महत्वपूर्ण विशेषता है, ठीक है। तो लोकतांत्रिक केंद्रीकरण की विशेषता विशेषता की बात करें दोस्तों, ठीक है, तो ये फर्स्ट ऑप्शन देखते हो साम्यवादी राज्य, ठीक है, साम्यवादी कम्युनिस्ट स्टेट जो है दोस्तों, कम्युनिस्ट कंट्री जो है दोस्तों, इसके लिए जो है दोस्तों आ, <clears throat> ये जो है इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि लेनिन की कम्युनिस्टवादी राजनीतिक पार्टियों ने जो आंतरिक रूप से संगठन स्थापित किए उन्हें सिद्धांत सैद्धांतिक रूप से लोकतांत्रिक केंद्रीकरण नाम दिया गया था, ठीक है। तो लेनिन की कम्युनिस्ट राजनीतिक पार्टियों के द्वारा दोस्तों आपको याद रखना है कि आंतरिक रूप से संगठन स्थापित किए गए हैं और सैद्धांतिक रूप से लोकतांत्रिक केंद्री केंद्रीकरण, ठीक है, सेंट्रलाइजेशन होता है जो नाम दिया गया था। किसी राजनीतिक पार्टी के भीतर लेनिनवादी नीति की पर्यायवाची शब्द के रूप में कभी-कभी इस शब्द का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों। तो नाइन क्वेश्चन है कि भारत के संविधान में भारत को किस रूप में वर्णित किया गया है? तो ये दोस्तों इंडियन पॉलिटी से क्वेश्चन लिया गया, ठीक है। तो देखिए इसका जो आंसर रहने वाला दोस्तों वो फोर्थ ऑप्शन दोस्तों, ठीक है, राज्यों का संघ, ठीक है। तो भारत के संविधान में भारत को दोस्तों राज्यों का संघ में वर्णित किया गया है, इस रूप में दोस्तों वर्णित किया गया है, आपको पता होना चाहिए। तो उसमें बताना चाहिए संविधान के भाग जो है दोस्तों, संविधान के धारा, संविधान के धारा जो है दोस्तों वन, ठीक है, तो धारा वन जो है दोस्तों <clears throat> ठीक है के अनुसार इंडिया इंडिया जो कि भारत के नाम से जाना जाता है राज्यों का एक संघ होगा। भारत के स्वामित्व वाले क्षेत्र में सभी राज्यों का भू क्षेत्र शामिल होगा। केंद्र शासित प्रदेश और अन्य कोई क्षेत्र जो अर्जित किए जाएंगे भारत में शामिल होंगे। दोस्तों संविधान के जो है दोस्तों धारा वन में जो है दोस्तों ये उल्लेखित है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। बात करते हैं कि छाया मंत्रिमंडल किसकी प्रशासनिक व्यवस्था की विशेषता है। तो छाया मंत्रिमंडल के बारे में बताना है किसकी प्रशासनिक व्यवस्था की विशेषता है, ठीक है। तो आप ये टेंथ का आप ये वन देख सकते हो ब्रिटेन, ठीक है, तो आपको याद रखना है ब्रिटेन। तो <clears throat> शैडो कैबिनेट, ठीक है, शैडो ना shadow cabinet British government system का एक अंग है, ठीक है। शैडो तो याद रखना है कि दोस्तों शैडो कैबिनेट, आपको याद रखना है कि शैडो कैबिनेट दोस्तों ब्रिटिश गवर्नमेंट सिस्टम का एक अंग है। इस कैबिनेट में विपक्षी पार्टी के परिशिष्ट प्रवक्ताओं का एक समूह विपक्षी पार्टी के नेता के नेतृत्व में वैकल्पिक कैबिनेट का गठन करता है, ठीक है। बस इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी है। चलिए बात कर लें किस राष्ट्रीय राजमार्ग को शेरशाह सूरी मार्ग कहते हैं। तो राष्ट्रीय राजमार्ग जो है दोस्तों नेशनल हाईवे जो है दोस्तों को दोस्तों शेरशाह सूरी मार्ग से दोस्तों ये जो है कौन से रहने वाले हैं नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो इलेवेंथ का आप ये वन ऑप्शन देते हो नेशनल जो है हाईवे दोस्तों थ्री, ठीक है। तो राष्ट्रीय राजमार्ग आपको याद रखना है कि थ्री दोस्तों जो है शेरशाह सूरी मार्ग कहते हैं, इसको जाना जाता है, ठीक है, नेशनल हाईवे थ्री, ठीक है। एन एच सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके लिए दोस्तों। जो भी इस चैनल पे नए हैं वो एक बात याद रखना दोस्तों कि पहले तो है चैनल को सब्सक्राइब करना है, दूसरी बात यह है कि मेरे साथ कंटिन्यू बनाए रखना है। अगर अपनी अपनी दोस्तों Jssc Excise रिलेटेड या जेएसएससी किसी भी competitive exam से रिलेटेड अपनी अगर तैयारी बेहतरीन करना चाहते हो दोस्तों तो आप मेरे साथ कंटिन्यू बनाए रख सकते हो, ठीक है। तो देखिए बात करते हैं क्वेश्चंस पे आते हैं। निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है, इनमें से सही कौन सा नहीं रहने वाला दोस्तों आपको ये बताना है, ठीक है। तो आप यहाँ दोस्तों कि N M A national monument authority, ठीक है, ये सही है क्या? P I L public interest litigation, ये सही होता है, ठीक है। पी I L और एन एम ए तो सही है। अब देखिए एम एस पी दोस्तों मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ये भी सही है, तो दोस्तों ये सही नहीं होगा। N G T national growth tribunal, तो दोस्तों ग्रोथ नहीं होगा, ये ग्रीन होगा, ठीक है। आपको याद रखना है कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल होता है दोस्तों एन जी टी का फुल फॉर्म, ठीक है। इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी थी, ठीक है। इसकी स्थापना पूछ सकते हैं दोस्तों, तो आपको याद रखना है एन जी टी का जो स्थापना है अठारह अक्टूबर अठारह अक्टूबर दो हज़ार दस में हुई थी, ठीक है। अठारह अक्टूबर दोस्तों याद रखना है कि दो हज़ार दस में इसकी शुरुआत करी गई थी, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपूर्ति की मात्रा में वृद्धि किसे दर्शाती है, तो आपूर्ति की मात्रा जो है दोस्तों वृद्धि में किसे दर्शाती है, ठीक है। तो आप ये सेकंड ऑप्शन देखते हो आपूर्ति वक्र की ऊर्ध्व प्रवृत्ति, ठीक है। तो आपको इतनी सी बात ध्यान में रखनी है। इकोनॉमिक क्वेश्चंस थे। बात करते हैं दोस्तों फोर्टीन क्वेश्चंस की। तो ब्राह्मणों पर भी जजिया लगाने वाला दिल्ली सुल्तान कौन था? तो ब्राह्मणों पर भी जजिया लगाने वाला जो था दोस्तों सुल्तान, दिल्ली का जो सुल्तान था वो दोस्तों फिरोज शाह तुगलक था, ठीक है। एफ एस टी आपको याद रखना है, फुल फॉर्म शॉर्ट फॉर्म होता है फिरोज शाह तुगलक, ठीक है। और दोस्तों तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी को दिल्ली सुल्तान के शासकों में मुस्लिम वर्ग के लिए सबसे दयालु सुल्तान सुल्तान माना जा सकता है, ठीक है। आपको इतनी सी बात ध्यान में रखनी है। तो ये तेरह सौ तेरह सौ इक्यावन से लेकर दोस्तों तेरह सौ अट्ठासी तक इसका शासनकाल आपको याद रखना है। चलिए तो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा पर्ल सिटी, पर्ल सिटी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो पर्ल सिटी के जो नाम से जाना जाता है दोस्तों वो हैदराबाद जाना जाता है, ठीक है। पर्ल सिटी आपको याद रखना है।
ठीक है, बात करते हैं सुन के तो केंद्र और राज्य के बीच केंद्रीय संसाधनों के निर्णय पर परामर्श करने के लिए राष्ट्रपति द्वारा किस निकाय का गठन किया जाता है? तो ये दोस्तों सिक्सटीन का आप सेकेंड ऑप्शन देखते हो वित्त आयोग, ठीक है। फाइनेंस कमीशन का जो है दोस्तों ये केंद्र और राज्य के बीच केंद्रीय संसाधनों के निर्णय पर परामर्श करने के लिए राष्ट्रपति द्वारा इस निकाय का गठन किया जाता है, ठीक है। और दोस्तों देखिए भारत के संविधान के आर्टिकल जो है दोस्तों 280 के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग की स्थापना केंद्र और राज्य के बीच वित्तीय संबंधों को परिभाषित करने के लिए की गई है, ठीक है। तो आर्टिकल दो दोस्तों आपको याद रखना है टू एटी, ठीक है, ठीक है। तो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों, ठीक है। सेवनटीन क्वेश्चन की बात करते हैं तो राइडर कप किस खेल से खेल के खिलाड़ियों को दिया जाता है? तो ये खेल एंड खिलाड़ियों से भी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो राइडर कप जो है दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो है दोस्तों गोल्फ से रिलेटेड है, ठीक है। तो राइडर कप दोस्तों गोल्फ खेल के खिलाड़ियों को दिया जाता है, ठीक है। देखिए राइडर कप यूरोप और संयुक्त राज्य अमेरिका की पुरुष टीमों के बीच प्रत्येक दो वर्ष में खेला जाने वाला गोल्फ प्रतियोगिता है, ठीक है। क्या तो बस इससे इतना ही। बात करते हैं एटीन क्वेश्चंस की, तो ये भी जो है दोस्तों ये जो है हिस्ट्री क्वेश्चंस है। तो गौतम बुद्ध का जन्म स्थान किसके द्वारा अंकित किया जाता है? तो गौतम बुद्ध जी का जो जन्म स्थान है दोस्तों ये जो है आपको पता होना चाहिए कि जो अशोक मौर्य का रुमिन देई स्तंभ जो है दोस्तों इनके द्वारा, इसके द्वारा दोस्तों अंकित किया जाता है गौतम बुद्ध का जन्म स्थान, ठीक है। इतनी सी बात को ध्यान में रखनी है। देखिए गौतम बुद्ध का जो जन्म है दोस्तों लुम्बिनी भगवान लुम्बिनी गांव में हुआ था, ठीक है। भगवान बुद्ध का जन्म दोस्तों लुम्बिनी गांव में हुआ था। लुम्बिनी आपको याद रखना है, ये सबको पता होगा, ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। देखिए उनके सम्मान में सम्मान में भारत के महान मौर्य सम्राट अशोक ने दो सौ उनचास ईस्वी में, ठीक है, दो सौ उनचास ईसा पूर्व में दोस्तों, सॉरी ईसा पूर्व में लुम्बिनी की अपनी तीर्थ यात्रा के दौरान एक स्तंभ बनवाया था, ठीक है। चलिए बस इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। चलिए बात करते हैं नाइनटीन क्वेश्चंस की। देखिए दोस्तों मैं जितना भी क्वेश्चंस जो है दोस्तों एक्सप्लेनेशंस करने की कोशिश कर रहा हूँ, जितना भी कर रहा हूँ दोस्तों ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके लिए, ठीक है। तो एक क्वेश्चन से और भी हम लोग क्वेश्चंस बनाने की कोशिश करते हैं, तो यहाँ से यहाँ से दोस्तों और भी अधिक और बहुत ज़्यादा आप यहाँ से गेन करके जाने वाले हो, ठीक है। तो आप नए हो तो सब्सक्राइब करके मेरे साथ कंटिन्यू बना सकते हो। और दोस्तों मैं एक बात बोलना चाहूँगा कि जो भी नए आते हैं स्टूडेंट्स हमारे चैनल पे या पुराने भी हैं तो वो हमारे प्लेलिस्ट पे विजिट शायद नहीं करते हैं, ठीक है। तो प्लेलिस्ट पे आपको विजिट करना चाहिए। प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट में जो है दोस्तों डेली क्लासेस मिलते हैं आपको, तो प्लेलिस्ट में प्लेलिस्ट में सारे सेव हो जाते हैं, तो वहाँ आपको विजिट करना चाहिए, वहाँ से अपनी तैयारी को और बेहतरीन कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चंस पे आते हैं। तो ये बात करते हैं नाइनटीन क्वेश्चंस की। तो किसी परिवार द्वारा अपने निजी उपयोग के लिए मक्खन घी तैयार करना किसका भाग है? ये दोस्तों इकोनॉमी का क्वेश्चन है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको आपके रहने वाले हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों फोर्थ ऑप्शन तो खपत का, ठीक है। देखिए मतलब मैं, मैं आपको बताता हूँ, देखिए कृषि उत्पादकों जो है दोस्तों कृषि उत्पादों की प्रक्रिया निम्नलिखित है, जैसे कि थ्रेसिंग मशीनों द्वारा अनाज का उत्पादन, ठीक है। आपको याद रखना है कि पहला जो है दोस्तों प्रोसेसिंग है, तो थ्रेसिंग मशीनों द्वारा अनाज का उत्पादन, मिलों द्वारा दोस्तों मिलों द्वारा मिलों द्वारा आटों का उत्पादन, जंतुओं की खालों द्वारा मांस तथा चमड़े का उत्पादन, मछली उत्पादन, फलों का सुखाकर सूखे मेवे तथा शराब का उत्पादन, डेयरी उत्पादों का द्वारा मक्खन या पनीर का उत्पादन, कृषि उत्पादों द्वारा टोकरियों तथा चटाइयों का उत्पादन इत्यादि। दोस्तों आपको याद रखना है कि ये सारे के सारे जो है वो आ, ये वस्तुओं के रूप में स्वयं को भोग के लिए रखा जाता है, ठीक है। तो ये प्राथमिक जो है दोस्तों प्राथमिक वस्तुओं के दोस्तों वर्ग में रखा जाता है, आपको पता होना चाहिए प्राइमरी सेक्टर में आते हैं, ठीक है। ये सारे के सारे जितने भी हमने डिस्कस किया दोस्तों ये सारे के सारे प्राइमरी सेक्टर में आते हैं। ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। चलिए बात करते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन की। तो यूरोप में आलू की पैदावार, ठीक है, यूरोप में दोस्तों आलू की पैदावार किसने शुरू की थी, यूरोप में आपको बताना है, ठीक है, आलू का पैदावार। तो ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं दोस्तों, ठीक है। और ये स्पेनिश जो थे दोस्तों, स्पेनिश ने स्टार्ट करी थी यूरोप में आलू की पैदावार, ठीक है। आपको इतनी सी बात ध्यान में रखनी है। बात करते हैं कि ट्वेंटी वन क्वेश्चन की, तो क्यू क्यू दोस्तों जो है क्यू किस राष्ट्र की राजधानी है, ठीक है। ये जो क्वेश्चन हमने जो दोस्तों जो ये क्वेश्चन जो सेट है दोस्तों ये जो है ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहने वाला दोस्तों, क्योंकि जो है क्यू की राष्ट्र की राजधानी जो है दोस्तों यूक्रेन है, ठीक है। तो देखिए देखिए आपको पता होना चाहिए कि जो है क्यू यूक्रेन का सबसे बड़ा नगर और राजधानी है, ठीक है, यूक्रेन का, ठीक है। तो यह नाइजर नाइपर नदी के किनारे देश के उत्तर मध्य में स्थित है, ठीक है। नाइपर आपको याद रखना है। देखिए नदी भी पूछ सकता है आपसे कि जो है कौन सी नदी पे स्थित है, ठीक है, क्यू। तो ये नाइपर जो नदी है दोस्तों आपको याद रखना है इसके किनारे स्थित है, ठीक है। और देखिए मैं बताना चाहता हूँ कि यह नाइपर नदी के किनारे जो है दोस्तों उत्तर मध्य में स्थित है। वर्तमान में यह यूरोप का आठवां सबसे बड़ा नगर है, ठीक है। तो यूरोप का सबसे बड़ा आठवां नगर में आता है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए बा, बा ये जो है क्वेश्चन जो है दोस्तों ये आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है। अभी जो यूक्रेन रसिया <clears throat> जो है दोस्तों, यूक्रेन रसिया जो अभी कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, ठीक है, यूक्रेन रसिया जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है दोस्तों, इस वजह से जो है वो आपके जो है वो ये क्वेश्चन सब बनने वाले हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। चलिए बात करते हैं ट्वेंटी टू क्वेश्चन के। तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में किस वर्ष संशोधन किया गया था, ठीक है। तो ये ट्वेंटी टू का आप फोर्थ ऑप्शन देखते हो, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है। तो बस इसी इसी इतना ही दोस्तों, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है। तो निम्नलिखित में से कौन आज़ाद हिंद फौज का संस्थापक है? दोस्तों ये जो है क्वेश्चन जो है वो इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। और ये दोस्तों ये जो है मॉडर्न इंडिया से लिया हुआ है, तो एंशिएंट मिडावल मॉडर्न सारे के सारे हिस्ट्री से क्वेश्चन रहते हैं, तो आपको सेशंस को केयरफुली शुरू से अंत तक जरूर देखना चाहिए, ठीक है। तो देखिए आज़ाद हिंद फौज की का जो संस्थापक माने जाते हैं दोस्तों ये आप सबको पता होगा, सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। देखिए इससे रिलेटेड हम लोग कुछ जान लेते हैं। देखिए भारतीय राष्ट्रीय थल सेना आज़ाद हिंद फौज जिसको बोलते हैं, तो नामक सशस्त्र सेना का गठन दोस्तों 1942 में किया गया था, ठीक है। 1942 1942 में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान दोस्तों की गई थी। दक्षिण पूर्व एशिया में भारतीय राष्ट्रवादियों द्वारा किया गया था, ठीक है। आरंभ में दोस्तों 1942 में इसकी स्थापना सिंगापुर, ठीक है, इसकी स्थापना आरंभ में दोस्तों तो सिंगापुर में होती है, ठीक है। जो है इसका पतन हो गया। तत्पश्चात इसकी स्थापना 1943 में सुभाष चंद्र बोस के द्वारा जो थी कि इनकी ब्रिटिश सरकार से आज़ाद भारत की मांग के लिए की गई थी, ठीक है। तो नाइनटीन फोर्टी जो थ्री आपको याद रखना है, ठीक है। और ये उसमें इस समय सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में मांग की गई थी, ठीक है। लेकिन दोस्तों 1942 में ही आपको याद रखना है कि आज़ाद हिंद फौज की स्थापना करी गई थी, ठीक है। बस इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी है। चलिए बात करते हैं ट्वेंटी फोर क्वेश्चन की तो भारतीय शांति का जनक किसे समझा जाता है, तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। तो भारतीय शांति का जनक दोस्तों बाल गंगाधर तिलक को माना जाता है, ठीक है। कुछ और जान लेते हैं इसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा। देखिए, ब्रिटिश औपनिवेशिक, औपनिवेशिक अधिकारियों ने बाल गंगाधर तिलक को भारतीय शांति का जनक कहा जाता, माना था, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, उन्होंने अपने प्रसिद्ध कथन स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, ठीक है। तो स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, ये आप कथन याद रखना है दोस्तों कि जो है बाल गंगाधर तिलक के द्वारा ही बोले गए थे, ठीक है। आपको इतनी सी बात ध्यान में रखनी है। और दोस्तों ये जो है देशवासियों को, इसे दोस्तों देशवासियों को जागृत किया गया था। लोग इन्हें प्यार या सम्मान से लोकमान्य के नाम से भी जाना जाते थे, ठीक है। तो लोकमान्य के नाम से भी ये जाने जाते हैं, ठीक है। तो इतनी सी बात ध्यान में रखना है। चलिए बात करते हैं ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस की। तो ऑब्सिडियन, एंडेसाइट, ग्रेबो और पेरोडाइट क्या है दोस्तों? ये सारे के सारे क्या है दोस्तों? ऑब्सिडियन, एंडेसाइट, ग्रेबो और पेरोडाइट क्या है, आपको ये बताना है, ठीक है। देखिए आपके सामने ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आएंगे कि आपको पता ही नहीं चलेगा, लेकिन दोस्तों जो है ऐसे क्वेश्चंस हमने सेट किया हुआ है, ऐसे क्वेश्चंस मैं आपके सामने लाने की कोशिश करी है कि दोस्तों आपके एग्जाम्स में सटीक ये क्वेश्चन सारे के सारे आने वाले हैं, ठीक है। तो आप केयरफुली सेशंस को ऑब्जर्व करो और केयरफुली सेशंस को शुरू से अंत तक जरूर देखो, ठीक है। देखिए बात करते हैं कि सेकंड क्वेश्चन देख सकते हो, आग्नेय चट्टान, ठीक है। तो ऑब्सिडियन, एंडेसाइट, ग्रेबो और पेरोडाइट ये दोस्तों आग्नेय चट्टान है, ठीक है। इग्निस, इग्नियस रॉक जो होता है दोस्तों, इग्नियस रॉक, तो दोस्तों ये जो है इनके टाइप्स हैं ऑब्सिडियन, एंडेसाइट, ग्रेबो और पेरोडाइट, ठीक है। इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है, बस इसी इतना ही। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए बात करते हैं जहाँ कानून नहीं वहाँ स्वतंत्रता नहीं, ठीक है, यह किसने कहा था? जहाँ कानून नहीं वहाँ स्वतंत्रता नहीं, ये जो बोला था जिन्होंने दोस्तों, ये जॉन लॉक ने बोला था, ठीक है। तो जहाँ कानून नहीं वहाँ स्वतंत्रता नहीं, ये जॉन लॉक ने बोला था, ठीक है। और दोस्तों ये जॉन लॉक ने अपनी पुस्तक second treatise of civil government में कहा था, ठीक है। तो इसका जो है किताब याद रखना है, ठीक है, second treatise of civil government, ठीक है, आपको याद रखना है second treatise of civil government, ठीक है। तो आपको याद रखना है, इसका किताब भी पूछ सकता है, बुक भी पूछ सकता है। बात करते हैं ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन की। तो भारतीय दंड संहिता आईपीसी, ठीक है, इंडियन पेनल कोड की कौन सी धारा समलैंगिक लैम्प जो गे होते हैं, ठीक है, उभयलैंगिक जिसको बोलते हैं, और पैरालैंगिक जो एल जी बी कहते हैं, एल जी बी टी समुदाय से संबंधित है। तो ये आर्टिकल के बारे में बताना है, ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि ये जो है इशू दोस्तों, दोस्तों ये जो इशू है, ये इशू अभी आई थी द हिंदू के आर्टिकल्स में और बहुत सारे न्यूज़ में, और ये हाई हाई कोर्ट ये तो सुप्रीम कोर्ट में ये सारे के सारे केसेस चल रही थी, ठीक है, इसके लिए समलैंगिक परालैंगिक, ठीक है, और एल जी बी टी के बारे में, ठीक है, उभयलैंगिक के बारे में। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इससे रिलेटेड दोस्तों आपके आर्टिकल्स आ सकते हैं, ठीक है। तो आपको ध्यान से दोस्तों इसको ऑब्जर्व करना है। तो तीन सौ सतहत्तर जो आर्टिकल है दोस्तों इसके तहत आपको याद रखना है, ठीक है। तो देखिए भारतीय दंड संहिता 1860 के अधिनियम के धारा 377 के अंतर्गत दोस्तों लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल, ट्रांसजेंडर तथा होमोसेक्सुअल क्रियाओं को अपराध घोषित किया गया है। इस प्रकार के अपराधों को अप्राकृतिक माना गया है, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको याद रखना है 377, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आ सकते हैं। बात करते हैं 28 क्वेश्चन की। तो निम्नलिखित में से क्या हम भारत के लोग इस वाक्य में, इस वाक्य से शुरू होता है? तो निम्नलिखित में से दोस्तों आपको बताना है क्या शुरू होता है हम भारत के लोग, तो इस वाक्य से क्या शुरू होता है, आपको ये सिंपल सी बात ये बतानी है, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन देखते हो भारत का संविधान, ये आपको याद रखना है, ठीक है। दोस्तों हम भारत के लोग वाक्य से भारत का संविधान शुरू होता है। यह भारतीय संविधान का प्रस्तावना है। इसे भारत का जो है दोस्तों भारत के प्रथम प्रधानमंत्री स्वर्गीय श्री जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तुत किया हुआ था, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू ने इन्हें प्र-, इसे प्रस्तुत किया हुआ था। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन की। दोस्तों सरकारिया आयोग संबंधित है, तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहने वाला, ठीक है। तो सरकारिया आयोग किससे रिलेटेड है दोस्तों आपको ये बताना, ठीक है। तो देखिए 29 का आप यही ऑप्शन देखते हो केंद्र राज्य संबंध से ही जो दोस्तों संबंधित है सरकारिया आयोग का, ठीक है। देखिए मैं बताना चाहता हूँ कि सरकारिया आयोग केंद्र राज्य से संबंधित है। इसका गठन दोस्तों उन्नीस सौ तिरासी में करी गई थी, ठीक है, उन्नीस सौ तिरासी में करी गई थी। और दोस्तों जिसने अपनी 1600 पृष्ठ वाली रिपोर्ट में उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में केंद्र सरकार को सौंप दी थी। चलिए बस इससे इतना ही बात करते हैं दोस्तों थर्टी क्वेश्चन की। तो चिटगांव, चिटगांव षड्यंत्र का नेतृत्व किसने किया हुआ था, ठीक है। तो ये सबको पता होगा दोस्तों कि सूर्य सेन ने किया हुआ था, ठीक है। तो चटगांव षड्यंत्र का नेतृत्व दोस्तों सूर्य सेन ने किया हुआ था। दोस्तों आपसे इससे रिलेटेड दोस्तों आपसे ये पूछ सकते हैं कि कब किया हुआ था। दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि 22 मई 1930 में करी गई थी, ठीक है। और दोस्तों देखिए इस संघर्ष में दोस्तों 80 सैनिक और 12 क्रांतिकारी मारे गए थे, ठीक है। बात करते हैं 31 क्वेश्चंस की, ठीक है। तो भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय स्थित कहाँ है दोस्तों, ठीक है। तो आपको सिंपल से बताना है कि आरबीआई का जो हेडक्वार्टर है दोस्तों, ठीक है, आरबीआई का हेडक्वार्टर बताना है, ये भी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। Because of दोस्तों डे टू डे दोस्तों जो है न्यूज़पेपर में है ना, न्यूज़पेपर में दोस्तों ऐसे जो है इसके बारे में जो है खबरें छपती रहती हैं आरबीआई के बारे में, तो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है। तो 31 का आप ये सेकंड ऑप्शन देख सकते हो मुंबई में, जो देश का हेडक्वार्टर जो है दोस्तों मुंबई में आपको सबको पता होगा, ठीक है। और ठीक है, देखिए रिजर्व बैंक सार्वजनिक स्वामित्व हस्तांतरण जो है दोस्तों सन नियम के अंतर्गत रिजर्व बैंक को राष्ट्रीयकृत किया गया है, ठीक है। चलिए इससे तो एक्स्ट्रा कुछ नहीं है। बात करते हैं भारतीय सांख्यिकी संस्थापक की स्थापना किसने करी थी, ठीक है। देखिए आरबीआई का जो आरबीआई के गवर्नर कौन दोस्तों, तो शक्तिकांत दास, आपको याद रखना, ठीक है। देखिए बात करते हैं भारतीय सांख्यिकी संस्थान की स्थापना दोस्तों जो है आ, किसके द्वारा करी गई थी, ठीक है। तो 31 का दोस्तों पीसी महालानोबिस, ठीक है, पीसी महालानोबिस के द्वारा दोस्तों भारतीय सांख्यिकी संस्थान की स्थापना करी गई थी, ठीक है। तो भारतीय सांख्यिकी संस्थान की स्थापना पीसी महालानोबिस ने 17 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तावन में किया था, ठीक है। तो उन्नीस सौ सत्तावन में करी गई थी। अब बस, बस आपको इतनी सी बात ध्यान में रखनी है, ठीक है।
और ये कोलकाता में भी, ये कोलकाता में स्थित है, ठीक है। चलिए बात करते हैं थर्टी थ्री क्वेश्चन की। तो दोस्तों थर्टी थ्री को निम्नलिखित में से कौन सा भारत में चालू वित्तीय घाटे का प्रत्यक्ष कारण नहीं है? तो प्रत्यक्ष कारण नहीं है दोस्तों, आपको ये बताना है, ठीक है। तो देखिए निर्यात से बहुत ज़्यादा आयात होना भारत में चालू वित्तीय घाटे का प्रत्यक्ष कारण नहीं है, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन तो निर्यात से बहुत ज़्यादा आयात होना, ये दोस्तों जो है भारत में चालू वित्तीय घाटे का प्रत्यक्ष कारण नहीं हो सकता। देखिए बात करते हैं निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति में भारत में आपातकाल नहीं लगाया जा सकता। तो कौन सा ऐसा सिचुएशन है दोस्तों जिसमें कि इमरजेंसी इमरजेंसी जो है वो लागू नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो थर्टी फोर का आप ये सेकंड ऑप्शन देख सकते हो, राष्ट्रपति द्वारा सरकार भंग किए जाने पर दोस्तों जो है ऐसी स्थिति में भारत में आपातकाल नहीं लगाया जा सकता, ठीक है। तो बस इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी है, बाकी तो आपको पता होगा नेशनल इमरजेंसी के बारे में। चलिए बात करें थर्टी फाइव क्वेश्चन करते हैं। तो संविधान का आधारभूत ढांचा परिभाषित दोस्तों किसके द्वारा की जाती है? तो ये दोस्तों संसद के द्वारा की जाती है, आपको इतनी सी बात ध्यान में रखनी है, ठीक है। देखिए संविधान की प्रस्तावना को संविधान का मूल ढांचा माना जाता है, ठीक है। तो संविधान की जो प्रस्तावना है, प्रियम्बल है दोस्तों, इसको मूल ढांचा माना जाता है, इतनी सी बात को ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो संविधान के आधारभूत ढांचा में संसद नकारात्मक संशोधन नहीं कर सकता। स्पष्टतः दोस्तों संसद वैसा संशोधन कर सकती है जिससे मूल ढांचा का विस्तार व मजबूतीकरण हो, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे। बात करते हैं मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के किसी मामले की सुनवाई की जा सकती है। तो दोस्तों ये जो है थर्टी सिक्स का आप ये थर्ड ऑप्शन देखते हो कि मौलिक अधिकारों के उल्लंघन, ठीक है। तो मौलिक अधिकारों के मैं बात करना चाहता हूँ कि मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के मामले की सुनवाई दोस्तों उच्चतम न्यायालय हाई कोर्ट द्वारा दोस्तों उच्चतम न्यायालय supreme court sorry supreme court के द्वारा दोस्तों, ठीक है, जो है इसकी सुनवाई की जा सकती है, क्योंकि दोस्तों मौलिक अधिकारों का रक्षक उच्चतम न्यायालय ही होता है, ठीक है। देखिए उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय आपको पता होना चाहिए, ठीक है। देखिए उच्च न्यायालय का मतलब होता है दोस्तों हाई कोर्ट, ठीक है, और उच्चतम न्यायालय का मतलब दोस्तों ये सुप्रीम कोर्ट होता है, ठीक है। तो बहुत सारे कन्फ्यूजन्स रहते हैं, तो आप यहाँ से क्लियर क्लियरिफाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये आंसर है ना थर्टी सिक्स का थर्ड ऑप्शन जो है वो राइट आंसर रहने वाला, ठीक है। चलिए बात करते हैं थर्टी सेवन क्वेश्चंस की, ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है, ठीक है। बात करते हैं उसके भारत के संविधान में संशोधन किए जा सकते हैं, ठीक है। थर्टी सेवन का आप ये जो है थर्ड ऑप्शन तो हो कि संसद द्वारा दोस्तों भारत के संविधान में संशोधन किए जा सकते हैं, ये सबको पता है, ये क्वेश्चन पूछे भी गए हैं दोस्तों, ठीक है। तो देखिए भारत के संविधान में संशोधन जो है दोस्तों संसद द्वारा किया जा सकता है। संविधान में संशोधन का प्रस्ताव दोस्तों संसद के किसी भी सदन में रखा जा सकता है, ठीक है। दोस्तों संविधान के सदन अगर आपको आपसे कहा जाए कितने हैं तो तीन सदन होते हैं, ठीक है। लोकसभा है, लोकसभा है, राज्यसभा है और प्रेसिडेंट होता है, ठीक है। आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है। चलिए बात करते हैं कि थर्टी एट क्वेश्चन देखते हैं कि विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा रहने वाला है, ठीक है। तो ये थर्ड का थर्ड दोस्तों हो साल्टो एंजल जलप्रपात, ठीक है। तो एंजल जलप्रपात जो है दोस्तों आपको याद रखना है, ठीक है।
तो वेनेजुएला में स्थित दोस्तों एंजल जलप्रपात विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ठीक है। वाटरफॉल आपको याद रखना है दोस्तों कि ये जो है विश्व का ऊंचा वाटरफॉल है, जलप्रपात है, ठीक है, आ, साल्टो एंजल जलप्रपात, ठीक है। और दोस्तों ये जो है इसकी जो है दोस्तों ऊंचाई पूछ सकते हैं, ठीक है। देखिए इससे कुछ और जानते हैं। देखिए मैं बताना चाहता हूँ दोस्तों कि ये जो है, ये जो है दो हज़ार, दो हज़ार छः सौ सैंतालीस फुट ऊपर से गिरती है दोस्तों, ठीक है। और इसकी हाइट की बात करें, इसकी हाइट कितनी है तो 3230 फुट जो है दोस्तों इसकी हाइट है, 3230 फुट जो है दोस्तों इसकी हाइट मानी जाती है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो आप यहाँ देख सकते हो कि राज्य नीति निर्देशक सिद्धांत क्या है दोस्तों आपको बताना है, ठीक है। डीपीएसपी जिसको बोलते हैं DPSP, directive principle state policy, ठीक है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत जो है दोस्तों ये क्या होता है, ठीक है। तो 39 का ये ऑप्शन तो हो कानून द्वारा लागू किए जाने योग्य, ठीक है। तो ये जो है कानून द्वारा लागू किए जाने योग्य दोस्तों राज्य के नीति निर्देशात्मक सिद्धांत है, ठीक है। और देखिए राज्य के नीति निर्देशात्मक सिद्धांत दोस्तों कानून द्वारा लागू किए जाने योग्य है और राज्य के नीति निर्देशक तत्व को न्यायतम दोस्तों न्यायालय में चुनौती नहीं दिया जा सकता। आपको पता होना चाहिए कि जो है न्यायालय में जो है दोस्तों डीपीएसपी को चुनौती नहीं दिया जा सकता, दिया जा सकता, ठीक है। क्योंकि दोस्तों ये जो है दोस्तों डिपेंडेंट होते हैं स्टेट, जो स्टेट गवर्नमेंट जो तो होते हैं खुद पे डिपेंडेंट होते हैं, तो उनका जो है दोस्तों दायित्व होता है डीपीएसपी को निर्वहन करने का और संचालन करने का, ठीक है। तो उस पर डिपेंड करता है। ये बात करते हैं नेक्स्ट की, और this is the last question of this session. देखिए उच्चतम घनत्व वाला राष्ट्र बताना है, ठीक है। तो उच्चतम घनत्व वाला राष्ट्र, हाई डेंसिटी वाला जो नेशन है दोस्तों, राष्ट्र है, उसके बारे में बताना है, ठीक है। तो ये जो है दोस्तों सेकंड ऑप्शन रहने वाला है बांग्लादेश। देखिए बात करते हैं कि देखिए पच्चीस हज़ार सात सौ अठारह, क्या देखना पच्चीस हज़ार सात सौ अठारह प्रति व्यक्ति, ठीक है, प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर घनत्व वाला मोनाको विश्व का सर्वाधिक घनी आबादी वाला देश है, ठीक है। लेकिन 10 मिलियन से अधिक आबादी वाले 88 देशों में दोस्तों बांग्लादेश जो है वो सर्वाधिक घनी आबादी वाला देश है, ठीक है। तो देखिए अब आपसे पूछा पूछा जा सकता है कि पच्चीस हज़ार सात सौ अठारह व्यक्ति वर्ग किलोमीटर के हिसाब से घनत्व वाला जो देश है दोस्तों वो मोनाको है, ठीक है। मोनाको माना जाता है पूरे विश्व में। लेकिन दोस्तों अगर आपसे ये पूछा कि 10 मिलियन, ठीक है, 10 मिलियन के अंडर 10 मिलियन में गणना की जाए, काउंट की जाए दोस्तों, तो सबसे अधिक आबादी वाले 88 देशों में से बांग्लादेश जो है दोस्तों सबसे अधिक है, ग्यारह सौ चौदह, ग्यारह सौ चौदह सर्वाधिक घनी आबादी वाले देश है। उसके बाद दोस्तों कोरिया जो है, कोरिया गणराज्य जो है दोस्तों 500 का स्थान रखता है, तो फिर कोरिया को याद रखना है फिर उसके बाद, ठीक है, टेन मिलियन जो है दोस्तों इसमें काउंट की जा रही है। बात करते हैं दोस्तों, तो I hope कि सेशंस को आपने बहुत अच्छे तरीके से गेन किया होगा और यहाँ से बहुत कुछ अचीवमेंट करने की कोशिश करी होगी, ठीक है। तो अभी जो है सेशन जितने भी क्वेश्चंस थे इस सेशन में दोस्तों, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट रहने वाले थे आपके एग्जाम से रिलेटेड। यहाँ से क्वेश्चंस आपके एग्जाम से जरूर बनेंगे। दोस्तों आपको याद रखना है कि ये सारे क्वेश्चन जो है वो न्यू पैटर्न बेस्ड हमने क्वेश्चन तैयार किया हुआ है, ठीक है। तो आपके एग्जाम्स में जो है दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन सटीक पूछने वाले हैं, ठीक है। तो हम लोग जो है दोस्तों प्रैक्टिस सेशन, प्रैक्टिस सेशन बहुत ज़बरदस्त तरीके से चलाते हैं।
और यहाँ पे टॉपिक वाइज भी क्लियर की जाती है, जिससे कि टॉपिक वाइज क्लियर करने से क्या होगा दोस्तों कि जो भी जो सिलेबस होते हैं आपके वो जो दोस्तों स्टेप वाइज स्टेप जो है दोस्तों आपके क्लियर होते जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ से बहुत ज़्यादा गेन करने की कोशिश होती है टॉपिक वाइज से। तो मेरे साथ कंटिन्यू बनाए रख सकते हैं दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।